स्वागत है आपका हमारे चैनल KAVINDRA BHAIYA। तो आज हम पढ़ेंगे कक्षा कक्षा सात का मैथ। हम पढ़ेंगे इसका अभ्यास 6a। पाठ का नाम है रेखीय समीकरण। इसका हम पाँच नंबर का पांचवा सवाल पढ़ेंगे। तो सवाल में कह रहा है निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए एवं उत्तर की जांच कीजिए। तो सवाल हमारा ऐसे है, जो है हमारा तीन कोष्टक में पंद्रह माइनस चार एक्स प्लस पाँच कोष्टक में थ्री एक्स माइनस सात कोष्टक बंद है और बराबर में दिया हमारा पंद्रह। तो हम इसे हल करेंगे और उत्तर की जांच करेंगे। तो चलिए कर लेते हैं। तो चलिए सवाल को हल कर लेते हैं। तो हम करेंगे तो हो जाएगा इसका हमारा, तो हम सवाल हल कर लेंगे। तो क्या क्या करेंगे, पहले पहले ये दिया हमारा तीन, तो तीन को पहले हम क्या करेंगे, गुणा करेंगे। यहाँ पर कुछ नहीं यानी कि गुणा, तो हम करेंगे तो हो जाएगा पंद्रह तिहाई पैंतालीस माइनस तीन चौके बारह यक्स, और कोष्टक तो वैसे टूट गया है, हम गुणा कर दिए हैं तो प्लस कर लेंगे। यहाँ पर प्लस है तो प्लस कर लेंगे। अब पाँच का गुणा करेंगे थ्री एक्स माइनस सात में, तो करेंगे तो हो जाएगा पाँच तिहाई पंद्रह यक्स, और ये हमारा माइनस का माइनस ही रहेगा, पाँच साते पैंतीस हो जाएगा और बराबर में पंद्रह हम लिख लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, जो यक्स वाला है वो हम एक तरफ कर लेंगे और जो जो चर संख्या है उसे हम एक तरफ कर लेंगे और जो अचर संख्या है उसे हम एक तरफ कर लेंगे। तो हम कर लेंगे माइनस बारह यक्स प्लस पंद्रह यक्स बराबर पंद्रह वैसे ही लिख लेंगे, और ये माइनस में तो इधर आएगा तो प्लस में पैंतीस हो जाएगा, और ये माइनस प्लस में हमारा है तो बराबर के इधर आएगा तो हो जाएगा हमारा प्लस, सॉरी यहाँ पर माइनस हो जाएगा। ये हमारा प्लस में, यहाँ पर कुछ नहीं है तो प्लस माना जाएगा, तो यहाँ पर प्लस में है तो इधर आएगा तो हो जाएगा माइनस पैंतालीस। तो हम इसे हल करेंगे तो माइनस बारह यक्स और पंद्रह यक्स हो जाएगा, हमारा प्लस का चिन्ह ज़्यादा है तो घटाएंगे तो हो जाएगा थ्री यक्स और बराबर इसे हम प्लस कर लेंगे तो पाँच पाँच दस हो जाएगा, जीरो हो जाएगा और एक हासिल हो जाएगा, चार एक पाँच हो जाएगा, पचास माइनस पैंतालीस हो जाएगा और थ्री एक्स बराबर हम पचास में से पैंतालीस घटाएंगे तो हमारा पाँच हो जाएगा, तो यक्स बराबर पाँच बटा में तीन। आपको पता है जो संख्या चर के साथ होती है वो बटे में चल जाती है। तो हमने सवाल को हल कर लिया। अब इसका हम उत्तर की जांच देख लेते हैं। तो हम उत्तर जांच कर लेंगे। तो सवाल हमारा ऐसे है, तो जहाँ जहाँ यक्स है वहाँ वहाँ पर हम पाँच बटा में तीन रख देंगे। तो करेंगे तो हो जाएगा तीन कोष्टक में पंद्रह माइनस चार और यहाँ पर कुछ नहीं यानी कि गुणा यक्स का मान पाँच बटा में तीन कोष्टक बंद प्लस पाँच कोष्टक में तीन, यहाँ पर कुछ नहीं यानी कि यक्स यक्स की जगह पर पाँच बटा में तीन मान लेंगे और माइनस सात कोष्टक बंद कर लेंगे और बराबर पंद्रह कर लेंगे। हो जाएगा हमारा इतना। तो हम अब हम इसे हल करेंगे तो हो जाएगा हमारा इसका तीन कोष्टक में पंद्रह माइनस, इसे हम गुणा कर लेंगे तो हो जाएगा चार पच्चीस बीस बटा में तीन, यहाँ पर एक छिपा हुआ होता है कोष्टक बंद प्लस पाँच, और इसका हम करेंगे पाँच तेईस पंद्रह बटा में तीन माइनस हम इसका करेंगे तो ये हमारा सात हो जाएगा सात और बटे में एक छिपा हुआ होता है और बराबर में पंद्रह वैसे ही लिखा जाएगा। हम इसका उत्तर का जांच करेंगे तो करते हैं तो तीन कोष्टक में हम इसका हम लसा लेंगे तो तीन एक का एलसीएम लेने पर हमारा तीन ही होता है और एक में तीन का भाग देंगे तो हमारा तीन होगा। पंद्रह में तीन का गुणा करेंगे तो पंद्रह तेई पैंतालीस हो जाएगा माइनस तीन में तीन का भाग देंगे तो हमारा एक होगा, एक में बीस का गुणा करेंगे तो हमारा बीस ही होगा और कोष्टक बंद कर देंगे प्लस पाँच वैसे ही लिख लेंगे क्योंकि पाँच कोष्टक के बाहर है। अभी जो कोष्टक में है इसका हम एलसीएम ले लेंगे तो तीन एक का एलसीएम लेते हैं तो हमारा तीन ही होता है। तीन में तीन का भाग देंगे तो हमारा तीन होगा, सॉरी एक होगा और एक में पंद्रह का गुणा करेंगे तो हमारा पंद्रह हो जाएगा माइनस हम जब एक में तीन का भाग देंगे तो हमारा तीन होगा, तीन में सात का गुणा करेंगे तो हमारा इक्कीस हो जाएगा। कोष्टक बंद कर लेंगे, बराबर में पंद्रह लिख लेंगे वैसे ही। अब हम करेंगे इसको तो तीन कर लेंगे और घटाएंगे, पैंतालीस में से बीस घटेगा तो हमारा हो जाएगा पच्चीस, तो पच्चीस बटा में तीन हो जाएगा हमारा, बटे में तीन है तो वैसे ही तीन लिख देंगे प्लस पाँच और हम इसे घटाएंगे तो माइनस छः बटा में तीन हो जाएगा और कोष्टक बंद कर लेंगे और बराबर में पंद्रह लिख लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इसको गुणा कर लेंगे, यहाँ पर कुछ नहीं यानी कि गुणा का निशान हो जाएगा। तो हम इसको करेंगे तो हो जाएगा पच्चीस तेई पचहत्तर बटा में तीन और प्लस इसका हम गुणा करेंगे, सॉरी यहाँ पर देखिए प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा और पाँच छः के तीस बटा में तीन हो जाएगा और बराबर में पंद्रह हम वैसे लिख लेंगे, यहाँ पर माइनस है। और हम इसका एलसीएम लेंगे तो हमारा इसका एलसीएम लेने पर तीन तीन का एलसीएम लेने पर आपको पता है कि तीन तीन का एलसीएम लेंगे तो हमारा तीन ही होगा। तो हम तीन तीन का एलसीएम लेंगे तो हमारा तीन ही होगा, तो हम इसका तीन लिख लेंगे। तीन में तीन का भाग देंगे तो हमारा एक होगा, एक में पचहत्तर का गुणा करेंगे तो हमारा पचहत्तर ही होगा, तो पचहत्तर माइनस तीन में तीन का भाग देंगे तो हमारा एक होगा, एक में तीस का गुणा करेंगे तो हमारा तीस ही होगा, तो माइनस तीस बराबर पंद्रह वैसे ही लिख लेंगे। तो पचहत्तर में से तीस घटाएंगे तो हमारा हो जाएगा पैंतालीस बटा में तीन बराबर पंद्रह। हम कर लेंगे पैंतालीस बटा में तीन बराबर पंद्रह। तो आगे हम हल करेंगे तो क्या करेंगे, हम इसको कटाएंगे तो पंद्रह तिहाई पैंतालीस, तो पंद्रह बराबर पंद्रह हमारा आ जाएगा। यानी कि जो हमारा आया था यक्स बराबर पाँच बटा में तीन आया था वो हमारा बिल्कुल सही था। तो हमने जो यक्स बराबर पाँच बटा में तीन लाए थे हम लोग, सवाल को हल करने पर हमारा आया था ना यक्स बराबर पाँच बटा तीन, वो बिल्कुल हमारा सवाल सही है क्योंकि हमने उत्तर का जांच किया है तो दोनों तरफ दाएं पक्ष भी और बाएं पक्ष भी दोनों बराबर आया है। यानी कि हमने जो सवाल में आंसर लाए हैं हम लोग यक्स बराबर पाँच बटा में तीन वो बिल्कुल सही है। तो धन्यवाद। इसका हम अब छः भी आपको अगले वीडियो में बताएंगे। धन्यवाद।